Chennai Super Kings के स्टार तेज गेंदबाज मथिसा पथिराना फिट घोषित कर दिए गए हैं और ये खबर जैसे ही CSK फैंस देखे होंगे भाई, चैन की सांसें लिए होंगे और काफी अंदर से उन्हें सुकून हुआ होगा कि चलो हमारा पेस अटैक मजबूत हो जाता है। मगर फिर एक दिमाग में ख्याल आया होगा, अरे वो तो चले गए थे श्रीलंका, तो क्या वो वापस आके खेलेंगे? तो मेन क्वेश्चन अब यही उठता है कि अगर वो फिट हो गए तो क्या वो चेन्नई से जुड़ेंगे? क्योंकि भाई चेन्नई का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मैच है जहां से उनका प्लेऑफ में पहुंचने का रास्ता खुलेगा या नहीं खुलेगा पता चलने वाला है। तो काफी इंपॉर्टेंट मैच है, तो जाहिर सी बात है उनको आना चाहिए। तो वही खबर हम देखेंगे कि क्या वो आने वाले हैं या फिर नहीं आने वाले हैं, और अगर आने वाले हैं तो CSK क्या प्रयास कर रहा है। नमस्कार, मैं हूं आपका फेवरेट सिद्धांत त्रिपाठी और हम बात करने वाले हैं उस क्रूशियल न्यूज की जो कि मथिसा पथिराना के बारे में है, जो कि जाने से पहले तक टीम के one of the top wicket takers में से एक थे। और सबसे बड़ी बात, उनकी जरूरत हर एक चेन्नई फैंस को इस समय है, क्योंकि भाई पेस अटैक कहीं से भी मजबूत अब CSK का नहीं दिखाई दे रहा है जब से वो चोटिल हो गए हैं। तो जो खबर आई है एकदम कंफर्म आई है, वो ये कि उपुल थरंगा जो श्रीलंकाई Cricket टीम के सिलेक्शन कमेटी के चेयरमैन हैं, उसके अध्यक्ष हैं, मतलब चेयरमैन हैं, उन्होंने बताया है क्या कि मथिसा पथिराना पूरी तरह से फिट है और वो डेढ़ सौ के स्पीड से गेंदबाजी भी इस समय नेट्स पे कर रहे हैं। तो उन्होंने तो क्लियर कर दिया फिट है। लेकिन अब बात आती है कि क्या वो IPL खेलेंगे? तो भाई ये CSK फैंस के लिए बहुत दुख की बात है। CSK ने ट्राई भी किया और CSK की टीम अभी भी टच में है, लेकिन श्रीलंकाई Cricket टीम मैनेजमेंट बिल्कुल भी पाथिराना के साथ रिस्क नहीं लेना चाहती, क्योंकि अभी वो इंजर्ड हो गए थे और अगर फिर से उन पे प्रेशर दिया गया और फिर से अगर वो इंजर्ड हो गए तो फिर दिक्कत हो जाएगी श्रीलंका को। और सुनने में आ रहा है चेन्नई अपना पूरा प्रयास कर रही है, लेकिन श्रीलंकाई Cricket टीम बिल्कुल भी मानने को तैयार नहीं है और इसलिए लगभग श्योर है कि मथिसा पथिराना वापस नहीं आने वाले। मतलब अगला मुकाबला भी चेन्नई, अगला क्या आगे प्लेऑफ में भी जाएंगे जिसके ज्यादा चांसेज हैं, तो वहां पे भी चेन्नई बिना मथिसा पथिराना के खेलेगी। तो कुल मिला के न्यूज यही है और ये लगभग कंफर्म है। तो होपफुली न्यूज आपको पसंद आया होगा, कमेंट करके जरूर बताइएगा पथिराना के न रहने से कितना ज्यादा इफेक्ट पड़ने वाला है चेन्नई के बॉलिंग पे, और साथ ही साथ क्या चेन्नई पथिराना के बिना RCB को हरा पाएगी, वो भी कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलते हैं नए अपडेट्स के साथ कुछ अगले वीडियो में। तो इसी के साथ वीडियो समाप्त होता है। वीडियो को लाइक और लाइक और शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन प्रेस कर दीजिएगा। अगर आप फेसबुक पेज पे हैं तो पेज को क्या करना है, लाइक और शेयर करना है। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए अपडेट के साथ। धन्यवाद।